हेलो गाइस, मेरा नाम है सुमित कुमार और आप देख रहे हैं boost yourself we inform better. तो आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि अभी bel सीरीज़ की तीसरी ये वीडियो होने वाली है, ठीक है। ऑलरेडी फर्स्ट वीडियो और सेकंड वीडियो हमारे चैनल पर पब्लिश हो चुकी है। अगर आपने first and second video BEL series की अभी तक नहीं देखी है regarding project engineer as well as trainee engineer in Bharat Electronics Limited, तो आप जाकर लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप वहां पर जाकर चेकआउट कर सकते हैं दोनों वीडियो को। पहली जो वीडियो थी वो ए टू जेड आपका इन्फॉर्मेशन था कि project engineer और trainee engineer का जो प्रोसेस होता है वो क्या होता है, कि हम कैसे उन प्रोसेस को फॉलो करके हम project engineer या तो trainee engineer बन सकते हैं bharat electronics limited में, ठीक है। पहली वीडियो इस पर थी एंड सेकेंड वीडियो हमारी थी कि project engineer और trainee engineer के लिए जो एग्ज़ाम कंडक्ट होता है उस एग्ज़ाम का पैटर्न क्या होगा वो मैंने उधर बता के रखा हुआ है सेकेंड वीडियो में, और उधर पे मैंने बता के रखा हुआ कि प्रिपरेशन स्ट्रैटेजी आप क्या कर सकते हैं, ठीक है। बहुत अच्छे तरीके से मैंने बता के रखा हुआ है, अगर आपने नहीं देखा तो सेकंड नंबर जो वीडियो है आप देख सकते हैं वहाँ पर। थर्ड जो वीडियो ये होने वाली है जिसको मैं अभी रिकॉर्ड कर रहा हूँ, वो वीडियो होने वाली है हमारी इंटरव्यू के ऊपर। जैसे ही आप अपना रिटन एग्जामिनेशन क्लियर करके आएंगे आपको मेल आएगा कुछ दिनों के बाद कि you have been selected for interview process, ठीक है। वहाँ पर आपको आप, अपना जो मार्क्स होता है वो आपको देखने के लिए मिलता है पोर्टल पर, और मार्क्स के साथ ही आपको देखने के लिए मिलता है कि आप सेलेक्ट हो चुके हैं इंटरव्यू के लिए। अब इंटरव्यू में आपके साथ क्या किया जाएगा, कैसे इंटरव्यू होगा, तो इस वीडियो बने रहिए, सारी जानकारी आपको मिलेगी। अच्छा, ये मत सोचिएगा कि सारी bel की वीडियो मैं एक ही आउटफिट में क्यों शूट कर रहा हूँ, क्योंकि मैं अभी घर आया हुआ था, तो आ, मौके का फ़ायदा उठा के तीनों जो वीडियोस हैं, यानी यहाँ तक कि चार चौथी जो वीडियो होगी वो भी मैं शूट इसी आउटफिट में करने वाला हूँ, क्योंकि सारी वीडियो को एक ही दिन में शूट कर रहा हूँ और इसको अलग अलग दिन पर एडिट करके मैं पब्लिश करूँगा ऑनवर्ड संडे, ठीक है। तो आप निश्चिंत रहिए इस बात के लिए। तो जिन लोगों ने भी हमारे चैनल boost yourself hpcl को सब्सक्राइब करके नहीं रखा हुआ है, प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस बेल आइकन को भी दबा दीजिए, ताकि जो भी अभी आने वाली जो वीडियोस हैं उनका नोटिफिकेशन आपको पहुंचता रहे आसानी से। तो चलिए इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं और इंटरव्यू के प्रोसेस को समझते हैं कि किस तरीके से आपका इंटरव्यू होने वाला है और क्या क्या इसमें चुनौतियों का सामना करना पड़ेगा। सो मैं हूं सुमित कुमार, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं रिटन एग्जामिनेशन की। सो वहाँ पर आपने रिटन एग्जामिनेशन दिया, आपका सिलेक्शन भी हो गया रिटन एग्जामिनेशन में कि आप सेलेक्ट होकर इंटरव्यू प्रोसेस में जाने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, अपने जो इंटरव्यू का कॉल लेटर है वो आप डाउनलोड कर लेंगे। उसमें सेम बात मैंने पहले ही बता रखा है कि इंटरव्यू भी आप अपने सेम रिस्पेक्टिव यूनिट में ही देंगे bel की, चाहे वो गाज़ियाबाद हो, चाहे वो मुंबई हो, चाहे वो आपका मछलीपट्टनम हो, बहुत सारे यूनिट्स हैं। जिस यूनिट ने आपका जो नोटिफिकेशन निकाला होगा आपको वहीं पे ही इंटरव्यू देने के लिए जाना होगा, ये फैक्ट है बिल्कुल। सो आप अच्छे तरीके से वहाँ पे इंटरव्यू देने के लिए जाएंगे, ठीक है। जो भी आपको डॉक्यूमेंट्स दे रखे होंगे उस इन, जो इंटरव्यू कॉल लेटर होगा वो सारे डॉक्यूमेंट्स आपको लेके जाने हैं। पहला नंबर तो यहीं से ही अच्छे तरीके से आपको क्लियर होना चाहिए, ये ठीक है।
अब आपने सारे डॉक्यूमेंट्स लगा लिए ए टू जेड जितने भी थे, जो भी आपको जो इंटरव्यू प्रोसेस में लगने वाले थे। तो सबसे पहले आप यूनिट्स में जाएंगे, ठीक है, वहाँ पर आपको हो सकता है फॉर्म भरवाया जाए कि आप इंटरव्यू देने के लिए आए हैं, ठीक है, वहाँ पे आपका प्रेजेंट ही होगा। देन उसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। जैसे कि मैंने आपको बताया है कि आपके इंटरव्यू में कुछ चीज़ें लिखी होंगी ना इंटरव्यू कॉल लेटर में कि ये चीज़ें आपको ले के जानी है, वो आपके डॉक्यूमेंट्स ही रहेंगे, ताकि पहले ही इंटरव्यू के पहले ही आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो जाए। अगर आपके डॉक्यूमेंट्स सही होंगे तो आपको इंटरव्यू में बैठने दिया जाएगा, अन्यथा आपके डॉक्यूमेंट्स अगर नहीं होंगे तो आपको इंटरव्यू में बैठने नहीं दिया जाएगा। इसीलिए bel क्या करती है, सबसे पहले ही इंटरव्यू में सबसे पहले डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कर लेती है, ठीक है। ऐसा मत समझिएगा कि आपका सब सिलेक्शन हो जाएगा इंटरव्यू में उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं होगा, उसके बाद अलग से होता है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। सबसे पहले कुछ नेसेसरी डॉक्यूमेंट्स होते हैं, जैसे कि आपका मार्कशीट हो गया, आपके बीटेक की मार्कशीट हो गई, आपका एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट हो गया। ये सारा जांचने के लिए पहले ही छोटा सा एक डॉक्यूमेंटेशन वहाँ बनाया जाता है। लिस्ट ऑफ द डॉक्यूमेंट्स आपको वहाँ पर देखने के लिए मिलेंगे इंटरव्यू कॉल लेटर में। सो ये सारा आप डॉक्यूमेंट्स टिक कर लीजिएगा कि मेरे पास है या नहीं, देन आप जाएंगे वहाँ पर तो आपको इंटरव्यू में बैठने के लिए बुलाया जाएगा। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, वो पाँच या पाँच से दस मिनट में आपका हो जाएगा। यहाँ पे ये चीज़ दिमाग में रखनी है कि आप अगर प्रीवियस कंपनी में जॉब कर रहे हैं तो वहाँ का आपको एक सैलरी स्लिप लगाना पड़ेगा। अगर आप प्रीवियस कंपनी में जॉब कर रहे हैं तो बताने के लिए कि मैं अभी इस कंपनी में जॉब कर रहा हूँ, तो आपको प्रीवियस कंपनी का सैलरी स्लिप अपने साथ में ही लाना होगा। हो सकता है bel वहाँ पे लिखे नहीं डॉक्यूमेंटेशन में कि आपको ये ये लाना है, लेकिन आपको अगर प्रीवियस कंपनी में आप काम कर रहे हैं अभी भी तो वहाँ का आपको एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट तो मिलेगा नहीं क्योंकि अभी आप काम कर रहे हैं, तो वहाँ की लास्ट महीने की आप स्लिप लेके जाइएगा तो इससे पता चलेगा आप वहाँ पे काम कर रहे हैं। अगर आप कहीं पे काम कर चुके हैं उसका भी लास्ट महीने का सैलरी स्लिप आप दिखा सकते हैं और वहाँ पे आपको रिलीविंग लेटर आपके पास होना चाहिए। अगर नहीं है तो आपके लिए प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगी। सपोज दैट आप किसी कंपनी में काम कर रहे थे, अचानक छोड़ दिया और उसका रिलीविंग लेटर आपके पास नहीं है तो आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आगे नहीं बढ़ेगा। रिलीविंग का मतलब है उन कंपनी ने आपको छोड़ दिया है, आपने वहाँ से रिज़ाइन दे दिया है, तो रिज़ाइन का आपके पास डॉक्यूमेंट होना चाहिए। अगर नहीं है तो bel आगे नहीं बढ़ाएगी आपका इंटरव्यू प्रोसेस, ठीक है। सो सिंपल से ये बात है, इंटरव्यू का मतलब ये नहीं है कि आपको इंटरव्यू देने को मिलेगा। जब आपका डॉक्यूमेंट प्रिपेयर पूरे तरीके से हो जाएंगे तभी आपको इंटरव्यू में घुसने दिया जाएगा, अन्यथा यहाँ से आपको कह दिया जाएगा कि आप डॉक्यूमेंट कंप्लीट करके लाइए। ये पहली बात होगी, सबसे मेन इंपॉर्टेंट, आपको ये दिमाग में रखना है, ठीक है। जब आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो जाएगा सो आपको यहाँ से वहाँ ले जाया जाएगा जहाँ पे आपका इंटरव्यू होगा। तो वहाँ पर सबसे पहले तो या तो आपका एचआर बैठे होंगे जो आपसे कॉमन क्वेश्चन करेंगे, जो कि होता है tell me about yourself and बहुत सारे क्वेश्चन जिसका मैंने वीडियो अपनी HPCL interview में बना के रखा हुआ है, HPCL वाली वीडियो में, कि ये जो कॉमन क्वेश्चन होते हैं वो किए जाएंगे। अब यहाँ पे आपके जिन जो यूनिट्स है, जिस एसबीओ में आपका हो रहा होगा ये नोटिफिकेशन, उस एसबीयू में जो सीनियर डीजीएम होंगे या तो मैनेजर पोस्ट में कुछ होंगे वहाँ पे जो सर हैं वो बैठे रहेंगे वहाँ पे, ठीक है। तो इस तरीके से गैदरिंग होती है, मतलब आ, या तो तीन लोग बैठे होंगे या चार लोग बैठे होंगे या तो दो लोग बैठे होंगे, ऐसे करके इंटरव्यू को कंडक्ट किया वहाँ जाता है, ठीक है। आप उनके सामने बैठेंगे, देन आप अपना इंटरव्यू वहाँ पे देंगे। जैसे वो क्वेश्चन पूछेंगे आप उसका इंटरव्यू देंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं trainee engineer की। सो trainee engineer में क्या होगा, उनके पास सिर्फ एक साल का एक्सपीरियंस ही होगा। तो सबसे पहले यहीं से शुरुआत होगी कि tell me about yourself, क्योंकि वो ज़्यादा कुछ तो पूछ नहीं सकते और वो आपका सिलेक्शन जो करेंगे आपके प्रीवियस एक्सपीरियंस के अनुसार ही करेंगे कि आपने या तो आपने अप्रेंटिसशिप किया होगा, अप्रेंटिसशिप करने के बाद आप आए होंगे, ठीक है, bel में trainee engineer बनने के लिए। सो आपसे अप्रेंटिसशिप के क्वेश्चन पूछेगा, ठीक है, कि आपने क्या किया वहाँ पर। अगर वो सुटेबल लगेंगे तो आपको वो लेंगे, अदरवाइज़ वो आपको रिजेक्ट कर देंगे लेने से। तो मेरा यही कहना है कि अगर आप अप्रेंटिसशिप कर रहे हैं कहीं पे भी, चाहे वो HPCL हो, चाहे वो BPCL हो, चाहे वो रेल टेल इंजीनियरिंग हो, कहीं पे भी आप कर रहे हैं अप्रेंटिसशिप, तो प्लीज़ वहाँ पर अपने नोट्स बनाइए अच्छे तरीके से कि क्या क्या आपने सीखा है, उसको डेवलप कीजिए आदत कि आप किसी को बता पाएँ कि मैंने ये ये काम किया था एक आसान भाषा में, ताकि वो समझ पाए आसानी से। जो भी वहाँ पर सीनियर लेवल के सीनियर हमारे बैठे हैं, डीजीएम हो गए हमारे, डेप्यूटी जनरल मैनेजर हो गए, ठीक है, या फिर या तो सीनियर सीनियर डीजीएम हो गए, वहाँ पे मैनेजर भी हो गए, वो ऐसे बैठे रहते हैं, तो वो अच्छे तरीके से जानते हैं कि कौन किया है अप्रेंटिसशिप सही तरीके से, कौन नहीं किया है। सो आपको पूरा अच्छे तरीके से प्रिपेयर करके जाना है कि मैंने अप्रेंटिसशिप में क्या क्या किया था। अगर आप नहीं बताएंगे वहाँ पे तो आपको रिजेक्ट कर दिया जाएगा, क्योंकि आपका एक्सपीरियंस trainee engineer के लिए केवल एक साल का है, वो आपका खुद का अप्रेंटिसशिप ही है। उसके पहले आपने कुछ किया नहीं होगा। सो आपसे डायरेक्ट या तो पूछेंगे वो आ, क्या बोलते हैं उसको, टेक्निकल क्वेश्चन पूछ लेंगे आपसे, ठीक है। तो यहाँ पर तीन बातें होंगी। पहला, मैं भी नहीं बता सकता एग्जैक्ट क्वेश्चन वो क्या पूछेंगे, ठीक है, क्योंकि उनके ऊपर डिपेंड करता है कि वो क्या पूछेंगे, बट यहाँ पे हिंट ज़रूर दे रहा हूँ। तीन चीज़ें आप तैयार कीजिए। पहला कॉमन क्वेश्चन होता है tell me about yourself, और ज़्यादा आप कॉमन क्वेश्चन के लिए मेरी वीडियो देख सकते हैं। HPCL apprenticeship के लिए मेरे इंटरव्यू वाली वीडियो को आप देख लेना अच्छे तरीके से, जो भी trainee engineer वाले हैं उनके लिए ही है केवल। तो वहाँ पे सारे क्वेश्चन मैंने बना के ऑलरेडी फ्रेम करके रखे हुए हैं, जिनको जो लोग साउथ से हैं वो अच्छी तरीके से उस वीडियो को देख लेना। मैंने उसको इंग्लिश में कन्वर्ट करके रखा हुआ है, मतलब आपको सबटाइटल मिल जाएगा वहाँ पे, तो आप देख सकते हैं इंग्लिश में। इस तरीके से वो कॉमन क्वेश्चन वाली वीडियो हो जाएगी। अब टेक्निकल के क्वेश्चन वो हर ब्रांच के लिए अलग अलग होंगे। सो टेक्निकलिटी के लिए आप अच्छी तरीके से अपने जो बेसिक लेवल का क्वेश्चन है वो ही प्रिपेयर करके जाइए। नेट पे आपको बहुत सारे क्वेश्चन मिल जाएंगे अच्छे तरीके से बेसिक लेवल के, वो आप पढ़ के जाइएगा, चाहे वो मैकेनिकल का हो, चाहे वो केमिकल का हो, चाहे वो कंप्यूटर साइंस के क्वेश्चन हो, वो सारे के सारे बेसिक लेवल के क्वेश्चन होंगे, वहाँ पे आपसे पूछे जा सकते हैं। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि पूछे ही जाएंगे, डेफिनेटली पूछे जा सकते हैं। अगर आप अपना अप्रेंटिसशिप अच्छे तरीके से एक्सप्लेन नहीं करेंगे तो वो टेक्निकल पे जंप मारेंगे, और टेक्निकल पे जंप मारेंगे तो आपसे क्रॉस क्वेश्चन भी कर सकते हैं, और अच्छे तरीके से वो आपके जो सिंपल लेवल के क्वेश्चन एचआर लेवल के होते हैं, जो कि मैंने जो वीडियो बनाई हुई है उस पर भी आ सकते हैं।
सो आप अच्छे तरीके से इन तीनों को प्रिपेयर करके जाइए, आपको कोई नहीं रोकेगा सेलेक्ट होने से। तो आप इस तरीके से सेलेक्ट हो जाइएगा। अगर आप अप्रेंटिसशिप का पूरा बता दे रहे हैं अच्छे तरीके से, तो वो आपका जो अप्रेंटिसशिप का एक्सपीरियंस है उसे अच्छी तरह से सुनेंगे और यहीं पे ही आपका सिलेक्शन हो जाएगा। अदरवाइज़ आप थोड़ा अच्छी तरह से नहीं बता पाएंगे तो वो आपके टेक्निकल में जाएंगे, और अगर आप टेक्निकलिटी में नहीं बता पाएंगे अच्छे तरीके से, टेक्निकल क्वेश्चन को आप एक्सप्लेन नहीं कर पाएंगे ये कैसे हो रहा है वो कैसे हो रहा है, तो आप फंस जाएंगे। फिर फिर एचआर लेवल पे आएगा, तो अब डिपेंड करता है उन पर कि वो सेलेक्ट करते हैं या नहीं करते, वो मेरे ऊपर बिल्कुल भी डिपेंड नहीं करता ना तो मैं बता सकता हूँ कि वो किस तरीके से सिलेक्शन करेंगे। ये मैंने बता दिया है कि तीन तरीके के क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। पहला आपका हो गया एक्सपीरियंस से रिलेटेड, जो कि आपसे डेफिनेटली शुरुआत में ही पूछ लिया जाएगा अगर वो मूड में होंगे तो। अगर मूड में नहीं होंगे तो सबसे पहले आपसे tell me about yourself ही पूछेंगे, फिर उसके बाद आपके एक्सपीरियंस पे बढ़ेंगे, ठीक है। तो एक्सपीरियंस सबसे पहले आ सकता है या एचआर क्वेश्चन सबसे पहले आ सकता है, और बीच में आपका आ सकता है टेक्निकलिटी, टेक्निकल क्वेश्चन आ सकते हैं। तो ये तीन आप प्रिपेयर करके जाइएगा, आराम से आपका सिलेक्शन हो जाएगा इंटरव्यू में, ठीक है। वही चीज़ कि आपको इंटरव्यू में नर्वस नहीं होना है, इसके लिए भी मैंने वीडियो अच्छी तरीके से बनाई रखी है। आपको डायनेमिक बनना पड़ेगा। अगर आप डायनेमिक हो अच्छे तरीके से तो इंटरव्यू भी समझ जाता है कि ये अच्छी तरीके से प्रिपेयर है। Whatever I will ask he will do the answer, he will give the answer, वो आंसर देगा, वो करेगा आंसर को पूरा, ठीक है। तो अच्छी तरीके से आपको डायनेमिक बनना पड़ेगा। तो डायनेमिक बनने के लिए जो पर्सनैलिटी होती है उसमें अच्छे तरीके से ब्लैंक नहीं होना, जब भी हमको वो देना है रुक रुक के नहीं बोलना है, ठीक है। जो भी बोलते रहो एक्सपीरियंस पे बोलते रहो। अगर हो सकता है उनको नहीं पता होगा तो आपका ठीक है, वो नहीं पता होगा तो वो उसको पॉजिटिव वे में लेंगे, चलो ठीक है कुछ तो कुछ तो बता रहा है वो, लेकिन पॉजिटिविटी के साथ बताना है उनको। ऐसा भी नहीं कि आप गलत बताए चले जा रहे हैं, तो ऐसा भी नहीं बताना है। तो पूरा मैं ये कहना चाहता हूँ, पूरा अगर एक्सपीरियंस आपको पता है तो उसको एक नोटबुक में लिखिए, उसको प्रैक्टिस कीजिए अच्छी तरीके से कि क्या डिलीवर करना है और क्या उस एक्सपीरियंस में से छोड़ना है जो कि क्रॉस क्वेश्चन ना हो जाए आपसे। तो ये रहा trainee engineer की पोस्ट के लिए तीन, यानी कि आपका पहला एक्सपीरियंस, यानी कि आपने प्रीवियस एक्सपीरियंस कहाँ से किया है, चाहे वो एक्सपीरियंस हो सकता है, चाहे वो आपने प्राइवेट कंपनी में जॉब किया होगा अप्रेंटिस के तौर पे, या तो आपका एक्सपीरियंस कोई प्राइवेट कंपनी में आपने कर रखा होगा, या तो अप्रेंटिसशिप कर रखी होगी आपने, ठीक है, किसी भी गवर्नमेंट कंपनी से, यानी कि पीएसयू से, HPCL से, ऐसे कर करके आप कर सकते होंगे। तो आप तीनों मतलब इस trainee engineer की पोस्ट के लिए आपके पास तीन ही उपाय हैं। या तो आप एक्सपीरियंस अपना रट लीजिए पूरे तरीके से कि आपने क्या किया था, देन उसके बाद अपने टेक्निकल क्वेश्चन थोड़े मोड़े पढ़ लीजिए कि अच्छे तरीके से बेसिक लेवल क्या होता है, देन आप थर्ड जो टेक्निकल क्वेश्चन से भी ज़्यादा अच्छे होते हैं यानी कि एचआर लेवल। अगर आप दोनों नहीं बता पाते तो एचआर लेवल के आपसे क्वेश्चन पूछेंगे जो कि आपको पता होना ही चाहिए कौन कौन से होते हैं, वो मैंने ऑलरेडी HPCL की वीडियो बना के रखा हुआ है। तो यहाँ से ये trainee engineer का ख़त्म हो जाता है इंटरव्यू, ठीक है। हम बात करते हैं project engineer की। सो project engineer का जो सीन होता है वो यहीं से शुरुआत होगा, दो चीज़ों से शुरुआत होगा, ठीक है। या तो टेक्निकल सॉरी या तो वो एचआर क्वेश्चन पूछेंगे, सबसे पहले tell me about yourself, आप क्या करते हैं, तो आपको बहुत ही शॉर्ट लेवल में बताना, ज़्यादा नहीं बताना, इतना बताना है कि मेरा नाम कहाँ क्या है, ठीक है, आप कहाँ से बिलोंग करते हैं और आप अभी क्या कर रहे थे।
शुरुआत में क्या कर रहे थे, क्या थे आप, ठीक है। पहले थोड़ा सा आप जा सकते हैं, वो जाइएगा। अब यहाँ पे इंटर और हाई स्कूल के मार्क्स को बताना ज़रूरी नहीं है क्योंकि आपके पास दो साल का एक्सपीरियंस है। बताना चाहते हैं तो आप बता सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपको थोड़ा सा अगर tell me about yourself शुरुआत में पूछे तो आपको शुरू में बता देना है बस। और इसके बाद आप बताइए बताइए कि अभी मैं क्या कर रहा हूँ, क्योंकि आप ज़रूर ज़रूर हैं कि कुछ ना कुछ कर रहे होंगे, ठीक है, अपनी जॉब में, या तो आप छोड़ चुके होंगे वो जॉब, तो I have completed this ये लिख दीजिएगा अच्छी तरीके से वहाँ पे। ये आप बोल सकते हैं कि मैं ये कर रहा था वहाँ पर, इस कंपनी में कर रहा था, किस पोस्ट पर था, ये आपको बताना पड़ेगा। Then वो जंप करेंगे डेफिनेटली आपके प्रीवियस एक्सपीरियंस पर, यानी कि दो साल का जो एक्सपीरियंस है आपको, उसमें से लेटेस्ट वाला कौन सा है वो आपसे पूछेंगे। पहले तो क्या आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी वहाँ पे, इसको सबसे पहले टारगेट वो करेंगे। आप क्या कर रहे थे, कंपनी क्या कर रही थी, इस पर डिपेंड नहीं करेगा कि आप क्या कर रहे थे वहाँ पे, ये डिपेंड करेगा। आपसे रिस्पॉन्सिबिलिटी पूछी जाएगी, ठीक है, चाहे वो आप सॉफ्टवेयर पे किसी पे काम कर रहे हो, ये ज़रूरी नहीं है कि वो कुछ भी पूछें, बस ये पूछेंगे आपसे कि रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या थी आपकी। तो पहले तो रिस्पॉन्सिबिलिटी अपनी समझिए, चाहे वो आप आ, किसी सॉफ्टवेयर में काम कर रहे हो, ठीक है, सॉफ्टवेयर में काम कर रहे हैं, सॉफ्टवेयर अपना काम कर रहा है, आप केवल कमांड दे रहे हैं, लेकिन आप अपना काम क्या कर रहे हैं अच्छे तरीके से, ये आप अच्छे तरीके से डिफाइन कीजिए। जहाँ तक कि मैं बात कर सकता हूँ कि मैं पहले ट्रेनिंग इंजीनियर था, ठीक है। सो किसी दूसरे ने इंटरव्यू दिया तो वहाँ पे उससे पूछा गया था आप सैप में काम तो करते हैं, लेकिन सैप तो ठीक है, आप, आप कमांड देते हैं, लेकिन आप क्या करते हैं उस कंपनी में, तो ये अच्छी तरीके से बताना ज़रूरी है कि bel में आपने अगर trainee engineer थे तो क्या काम किया अच्छी तरीके से आपने। सो पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी आप सुनाइए उनको, और जो एचआर लेवल के क्वेश्चन है वो तो आप प्रिपेयर कीजिए, उसके लिए आप वीडियो देख सकते हैं मेरी अच्छे तरीके से बनाई हुई है मैंने। और मुझे नहीं लगता कि project engineer में वो टेक्निकलिटी पर जाएंगे, टेक्निकल क्वेश्चन नहीं पूछेंगे वो, मुझे ऐसा लगता है, क्योंकि बहुत सारे जो प्रोजेक्ट इंजीनियर्स हैं मैंने उनसे बात की अच्छी तरीके से कि ऐसा कभी पूछा जाता है क्या, तो उन्होंने बताया टेक्निकल क्वेश्चन नहीं पूछे जाते, केवल या तो एचआर लेवल के क्वेश्चन थोड़े मोड़े पूछे जाएंगे, या तो वो अपने जो प्रीवियस एक्सपीरियंस है उससे क्वेश्चन पूछते हैं, लेकिन ये दोनों से क्वेश्चन पूछते हैं ये डेफिनेटली हंड्रेड परसेंट श्योर है। ज़्यादा से ज़्यादा हंड्रेड परसेंट मैं कहना चाहूँगा तो वो प्रीवियस एक्सपीरियंस पे ही क्वेश्चन पूछ के इंटरव्यू को समाप्त कर देते हैं कि उन्हें सेलेक्ट करना है आ, सामने वाले पर्सन को कि नहीं करना है, तो वो प्रीवियस एक्सपीरियंस पे ही डिपेंड करता है। सो आप, आप जहाँ पे काम कर रहे हैं या तो काम छोड़ चुके हैं, जिस कंपनी में आपने पहले काम किया है, मतलब जो अभी रिसेंट में काम करके आप आए उस पर ज़्यादा फोकस कीजिए। प्रीवियस को जो बहुत पहले की कंपनी नंबर वन की है, जिसको आप <clears throat> वन टू थ्री पे भी करते हैं, जो सबसे लास्ट वाला कंपनी होगा जिसमें आप अभी काम कर रहे होंगे, उसके एक्सपीरियंस को कुछ ज़्यादा ही अच्छे तरीके से बताना है, क्योंकि प्रीवियस वाला हो सकता है वो आपसे ना पूछें, लेकिन जानकारी उसकी भी आपको होनी चाहिए। लेकिन फर्स्ट वाले की प्रायोरिटी आपको ज़्यादा होगी कि जो अभी रिसेंट में आपने जो काम किया उसकी नॉलेज आपको है या नहीं है, वो भी आपको डायनेमिक पर्सनालिटी के साथ बताना है। रुक रुक के बताएंगे तो उनको शक होगा कि आपने कुछ किया नहीं है।
तो इस तरीके से आप project engineer का पोस्ट क्लियर कर सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं होगी, ठीक है। एचआर लेवल के क्वेश्चन के लिए आप मेरी वीडियो देख सकते हैं, कुछ ज़्यादा नहीं होते क्वेश्चन, बस यही होता है tell me about yourself, then उसके बाद आपको आप हमारी कंपनी में क्यों आना चाहते हैं, ठीक है। इस तरह के कुछ क्वेश्चंस होंगे वो आपको पूछे जाएंगे, उसके लिए आप वीडियो देख लेना। अगर मैं बताने बैठूंगा तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा लंबा हो जाएगा। <clears throat> मैंने ये बता दिया है कि टेक्निकलिटी के लिए ऊपर project engineer में थोड़ा कम फोकस किया जाएगा और trainee engineer में ये तीनों पर फोकस किया जा सकता है। एचआर लेवल के क्वेश्चन, टेक्निकलिटी पे क्वेश्चन एंड then आपका प्रीवियस एक्सपीरियंस, चाहे वो अप्रेंटिसशिप हो चाहे कहीं से भी प्राइवेट कंपनी से आपने एक्सपीरियंस गेन कर रखा हो trainee engineer के लिए। प्रोजेक्ट के लिए भी मैं बता चुका हूँ। सो I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। सो, जब आप इंटरव्यू दे देंगे then इसके बाद आपको कुछ दिनों के बाद मेल आएगा कि you have been selected provisionally as a trainee engineer और एज अ project engineer, ठीक है, इन bharat electronics limited. वहाँ पे आपको अपना अवार्ड लेटर देखने के लिए मिलेगा, तो अच्छी तरीके से आप उसको कर सकते हैं। एक बात दिमाग में रखिए, आप थोड़ा घबराएंगे तो इंटरव्यू आपका बेकार चला जाएगा, ठीक है, वो सेलेक्ट नहीं करेंगे। आप घबराइए मत, अच्छे तरीके से चिल होकर भी इंटरव्यू दीजिए, डायनेमिक पर्सनालिटी के साथ दीजिए, आपका इंटरव्यू क्रैक हो जाएगा, ये गारंटी है। तो I hope आपको ये वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा। इसमें मैंने अच्छे तरीके से बताया कि आपको क्या करना है क्या नहीं करना है। आप बिल्कुल अच्छे तरीके से ब्लैंक मत होइए, अच्छे तरीके से पूरा इंटरव्यू को क्रैक कीजिए, डायनेमिक पर्सनालिटी के साथ आपका इंटरव्यू क्रैक हो जाएगा। बस इतना ध्यान रखिए कि project engineer में आपको क्या करना है और trainee engineer में आपको क्या करना है, वो मैंने इस वीडियो में बता दिया है। ज़्यादा कुछ ज़्यादा नहीं बता पाऊंगा क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा। सो मैं मिलता हूँ आपके साथ एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद और टेक केयर ऑफ योरसेल्फ। अगली वीडियो में मैं बात करूंगा कि आपका फाइनल सिलेक्शन प्रोसेस क्या होने वाला है, कौन-कौन से आपको डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत पड़ेगी और कब ये डॉक्यूमेंट्स बनवाने के लिए आपको दे देना है, ठीक है, क्योंकि इस डॉक्यूमेंट्स को बनवाने में देर लगता है थोड़ा सा, और अगर ये डॉक्यूमेंट नहीं होंगे तो आपका फाइनल सिलेक्शन प्रोसेस कंप्लीट नहीं होगा, आपको एक्सटेंशन मिल जाएगा, बट ऐसा नहीं होगा कि रिजेक्ट कर दिया जाएगा, एक्सटेंशन मिल जाएगा, 10 से 15 दिन का एक्सटेंशन मिल जाएगा। तो वो सही भी नहीं है मेरे तरह से, मेरे तरफ से सही भी नहीं है। अगर आप पहले से डॉक्यूमेंट बना लेंगे तो काफ़ी अच्छा रहेगा आपके लिए। सो मैं मिलता हूँ आपके साथ एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care of yourself and good bye.